घर और किचन के काम होंगे आसान। बहुत ही आसान सा टिप्स, बहुत ही अच्छे से टिप्स हमारे हर किचन में काम आने वाले एंड ट्रिक्स एंड टिप्स आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो बहुत ही खास हो, हर हर किचन में काम आने वाली और ये बहुत ही कमाल के टिप्स हैं। चलिए देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो लहसुन तो सभी लोगों ने खाया होगा, कभी आपने टॉयलेट में डाला है, अगर नहीं तो फिर ज़रूर से डालिएगा। चलिए सबसे पहला हमारा जो टिप्स है वो है यहाँ पे जैसे हम कभी पराठे बनाते हैं या फिर कभी रोटियाँ बनाते हैं तो हम रख जब भी अपने रोटी को रखते हैं किसी भी बर्तन में या फिर जिस भी बर्तन में हम आप रोटी रखते हैं तो आप देखेंगे तो नीचे से, नीचे के साइड से ना रोटी जो है पानी छोड़ने लगता है, जैसे पसीजने लगता है, भाप भाप जो उसका होता है ना तो अंदर से पूरी रोटी जो है ख़राब हो जाती है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको इस, जिसमें भी आप रोटी रखते हैं उसके नीचे आपको एक कटोरी रखनी है, उसके ऊपर से आप कोई भी रोटी या पराठा जो भी आप बनाए हैं उसको आप यहाँ पे रखेंगे ना तो आपका जो रोटी है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और आराम पड़ी रहेगी और नीचे वाली जो पहली आपकी रोटी होती है ना वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो काफ़ी दिन तक मतलब सॉरी काफ़ी टाइम तक रह सकता है, जैसे सुबह से लेकर शाम तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। वैसे क्या होता है ना कि जो नीचे की जो रोटियाँ होती हैं वो ख़राब हो जाती है, फिर उसको खाने का मन नहीं करता या फिर किसी को देने का भी मन नहीं करता। इस तरीके से आपकी सारी की सारी रोटी सेफ पड़ी रहेगी अगर आप ये तरीका यूज़ करेंगे तो। दूसरा टिप्स यहाँ पे है, जब भी हम सफ़र में जाते हैं, कहीं पर भी जाते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन में भी देना पड़ता है, तो टिफ़िन में तो आप नॉर्मली दे देते हो, लेकिन अगर हम कभी सफ़र में जाते हैं ना तो देखा जाता है अक्सर करके लोग फल या फ्रूट ज़रूर से ले जाते हैं। मैं तो हमेशा ले जाती हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को पसंद रहता है और ख़ासकर बड़े जो लोग होते हैं उनको तो खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, वो तो बस मतलब खा लेते हैं, लेकिन जो बच्चे होते हैं ना उनको खाने में प्रॉब्लम होती है क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि छिलके के सहित नहीं खा पाते हैं, तो छिलका जो इसका होता है ना इसको निकालना पड़ता है। तो पहले हम इसको धो लेते हैं, उसके बाद इसका जो छिलका है वो हम उतार लेते हैं और उसके बाद इसको ना, क्योंकि सफ़र में जब आप जाएंगे ना, अगर सफ़र में अक्सर करके देखा जाता है तो ये जो चाकू होता है ना ये अलाउड नहीं है। आप कहीं पर भी जाते हैं लेकिन चाकू आप नहीं ले जा सकते। अगर आप मतलब चेक जो चेक करते हैं वो पकड़ लेंगे अगर आप ले भी जाते हैं तो। तो इस तरीके में हम ऐसे में मतलब जब भी आप फ्रूट ले जाते हैं तो बच्चों को काट के कैसे दे, तो इस चीज़ का टेंशन रहता है। तो इसके लिए बहुत ही अच्छी सी ट्रिक है। तो आपको ये जो एप्पल है ना, घर पे ही जब आप जाते हैं, जब आप खाने को पैक करते हैं, उसके सब कुछ करने के बाद जब पैकिंग करते हैं तभी इसको धो लीजिए। और धोने के बाद आपको देखिए बीच में इस तरीके से कट करना कट कर लेना है। अगर आप छीलना चाहते हैं तो छील सकते हैं, अगर आप नहीं छीलना चाहते हैं तो आप वैसे ही कट कर सकते हैं। यहाँ से आपको देख सकते तो कट लगा दी हूँ। इस तरीके से कट लगाने से क्या होता है कि अगर आप इस तरीके से बीच में कट लगा देंगे तो चार चार मतलब चार कलियाँ हैं इसमें, तो ये चार फल मैंने कर दिया। इसको आप किसी भी मतलब अपने बर्तन में रख सकते हैं, जहाँ भी आपको जिस तरीके से रखना है आप उस तर, उस तरीके से रख सकते हैं। किसी टिफ़िन में अगर आ रहा हो तो उसमें भी आप पैक कर सकते हैं।
नहीं तो आप किसी भी पॉलीथीन में भी आ, मतलब जो कि नुकसान ना करे उस तरीके से आप ये रख सकते हैं अपने हिसाब से। और उसके बाद ये सफ़र में ले जा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। अगर आप चाहें तो इसको रात भर भी रख सकते हैं और इसमें से आप बच्चों को निकाल के दे सकते हैं खाने के लिए, इससे कोई दिक्कत नहीं रहेगा। तीसरा यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिया है चना। ये चना फूला हुआ है, जैसे रात का भीगा हुआ चना है। तो कभी कभार ना गलती से ज़्यादा हो जाता है, जैसे कभी हम सब्ज़ी बनाने के लिए या छोले बनाने के लिए जो भी हमें बनाना होता है, अगर हम कभी भिगोते हैं तो कभी कभार चना हमारा बच जाता है, जिसकी वजह से हम सोचते हैं कि अगर हम इसको पूरा बना डालें या तो फिर हम इसे रखेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ना बदबू आने लगता है इसमें से। अगर चने को आप छोड़ दोगे ना तो इसमें से बहुत अजीब सी स्मेल आने लगती है, इसकी सब्ज़ी भी टेस्टी नहीं बनती अगर आप दो चार घंटे तक वैसे ही छोड़ दिए तो। फिर जैसे रात को आपने भिगोया, अगर आप शाम को बनाएँगे तो बहुत ही मतलब इसमें से अजीब सी स्मेल आएगी। तो इस चीज़ के लिए अगर आपका चना इस तरीके से बच जाता है, अगर आप चाहते हैं कि स्मेल ना आए तो आपको बस यही एक ट्रिक इस्तेमाल करना है। यहाँ पे आपके बचे हुए जो चने होते हैं उनमें आपको डालना है पानी। तो पानी आपको इस तरीके से डाल के रख देना है। तो ध्यान रखें, पानी आपको इस तरीके से डालने के बाद, जैसे कि आपने डाल दिया तो दो तीन घंटे के बाद, जैसे सुबह आपने डाल दिया तो दो तीन घंटे के बाद आपको फिर से देखना है कि कहीं इसमें झाग नहीं बन रही है। तो झाग नहीं बनने से पहले ही आपको उस पानी को बदल के चने को एक बार धो के दोबारा इसमें पानी डाल देना है। शाम को आपको मतलब कि सुबह से शाम होने तक आपको तीन बार पानी बदलना है, जिससे कि आपका चना जो है वो ख़राब भी नहीं होगा और इसमें झाग नहीं बनेगा, स्मेल नहीं आएगी, आपका चना एकदम फ्रेश रहेगा, जैसे कि तैसे रहेगा। आप फिर से इसकी सब्ज़ी बना के खा सकते हैं और अच्छी भी बनेगी, बहुत टेस्टी भी बनेगी। I hope कि हमारी ये टिप्स आपको पसंद आई होगी। उसके बाद हमारे घर में जब भी हम केले लाते हैं, जो केले सड़ जाते हैं, जैसे कि देख सकते हैं ये है, तो जब भी केले सड़ जाते हैं तो हम क्या करते हैं, उसको फेंक देते हैं। तो क्योंकि वो हमारे किसी काम के नहीं रहते हैं, जब हम उसको मतलब खाता, खाना तो है नहीं उसको, कोई भी नहीं खाएगा, तो फिर क्या करेंगे ऐसे में उसको फेंकना ही पड़ता है। तो अभी मैं आपको जो बताऊँगी ना उसको आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत कमाल का टिप्स है ये। तो इसको तो बिल्कुल ही आप इग्नोर मत कीजिएगा। तो आपको क्या करना है, केले को लेना है और इस तरीके से जो भी आपका देख सकते हैं यहाँ पे काला हो गया है, तो कुछ केले ऐसे होते हैं देखने में ऊपर से ही काले रहते हैं लेकिन अंदर से सही रहते हैं, लेकिन जो मतलब पिघल जाता है ना वो दिखाई दे जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस साइड का सही है और जो इस साइड का है ना वो ख़राब है, ये देख सकते हैं। अभी मैं आपको छील के दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे जो भी केले पक गए हैं, जैसे ख़राब हो गए हैं, तो उसको आप किस इस तरीके से छीलेंगे ना तो ये देख सकते हैं। तो केला आपने सुना ही होगा, केला जो होता है ना कभी मतलब ख़राब तो होता है, पक तो जाता है ज़्यादा, पकने के दबने के वजह से ये इस तरीके से हो जाता है, लेकिन कभी केले में कीड़े नहीं लगते, कभी केले ख़राब नहीं होते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से हो गया है। तो अभी आपको क्या करना है, इसको लेना है आपको एक कटोरी, उसमें आपको इस केले को अच्छे से मसल लेना है इस तरीके से। ये देखिए, आपको पता है केला कितना ज़्यादा फ़ायदा करता है आपके शरीर के लिए, कितना ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो सोच लीजिए आप स्किन के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदा करेगा ये। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है और बहुत ज़्यादा मतलब फ़ायदा करता है आपकी स्किन की, स्किन के लिए भी आप चाहें तो इसको मतलब इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो स्ट्रेच मार्क्स होता है ना, जो मतलब प्रेगनेंसी के बाद जो स्ट्रेच मार्क्स आता है, उसके लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो यहाँ पे आपको केला लेना है और इस तरीके से मसलने के बाद आप जहाँ पे भी स्ट्रेच मार्क्स है वहाँ पे इस तरीके से मसाज करना है। इस तरीके से बहुत देर मतलब कि ज़्यादा नहीं, आपको 10 या 5 मिनट तक इस तरीके से मसाज करना है। पर देखिए कोई भी चीज़ है एक दिन में तो ठीक नहीं होता है। अगर आप इस तरीके से करेंगे, जैसे आपकी वहाँ पे खुजली होती है या फिर चिड़चिड़ाहट होती है या फिर आपको लगता है, तो इस तरीके से आप उस पर मसाज करेंगे, वो धीरे धीरे मतलब आपका जो जो स्ट्रेच मार्क्स पे जो कालापन रहता है या फिर धीरे धीरे वो ख़त्म होने लगेगा। तो इस तरीके से आप करेंगे तो बहुत ही मतलब, और आप चाहें तो यहाँ जहाँ पे आपके हाथ में भी या पैर में भी जहाँ पे आपको लगता है कि रूखापन है, वहाँ पे भी आप इस तरीके से केले की मसाज कर सकते हैं। बहुत अच्छा फ़ायदा करेगा आपके हाथों में। और फिर इस तरीके से देखिए, अभी मैं अभी आपको प्रूफ के साथ अभी मैं धो के दिखाती हूँ, आपका जो हाथ है ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा हाथ जो है कैसा हो गया है। तो बहुत ही ज़्यादा ये कमाल का है, बहुत अच्छा है। इस तरीके से अगर आप करेंगे ना तो आपको मतलब कुछ दिन तक तो करना ही पड़ेगा। जैसे एक हफ्ता तक अगर आप लगातार करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बहुत ही ये बहुत ही अच्छा है। और इससे आपका जो भी हाथ है आप अपनी स्किन पे भी लगा सकते हैं, कहीं पर भी जहाँ पे आपको लगता है। तो I hope कि हमारी ये टिप्स आपको पसंद आई आई होगी। और यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिया है कोलगेट। तो कोलगेट का बहुत ही अनोखा, अगर जैसे कभी भी आप खाना बनाते हैं तो या फिर रोटियाँ बनाते हैं तो रोटी का जैसे जब आप रोटी बनाते हैं तो रोटी का जो भाप होता है वो लग जाता है, कभी नहीं रोटी फूली होती है और फट जाता है तो हाथ में बहुत ज़्यादा भाप लग जाता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा हाथ में जलन होने लगती है। तो और या तो फिर कभी बच्चे जल जाते हैं चाय पीते टाइम पे या दूध गर्म गिर गया, जैसे कभी कभार होता है ना गलती से अपना भी हाथ जल जाता है, पकड़ लेते हैं कोई चीज़, तो ऐसे में आपको कोई चीज़ तो मिलती नहीं है, तो आपको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले आपको सिर्फ कुछ नहीं देखना है, ये जो वाइट वाला कोलगेट होता है जलने के बाद आप तुरंत को वो जो वाइट वाला कोलगेट होता है आपको वही लेना है। और आपको इस तरीके से उंगली में निकाल के आप जहाँ पे भी जले हैं, जहाँ पे भी आपका हाथ जला है या फिर जहाँ पैर में या फिर कहीं पर भी आपको जहाँ पे भी आपको लग रहा है कि यहाँ पे जलन हो रही है, वहाँ पे आप लगा लीजिए इस तरीके से। आपको यकीन नहीं आएगा, ये इतना ज़्यादा राहत देता है ना, और उसके बाद राहत भी आपको देगा। और दूसरी बात ना, आपका जो छाला है ना वो नहीं बनेगा, जो जैसे जलने के बाद छाला हो जाता है ना, अगर आप पानी से धोएँगे या फिर कुछ और करेंगे ना तो तुरंत वहाँ पे छाला बन जाएगा। लेकिन अगर आप कोलगेट तुरंत लगा लेंगे तो वहाँ पे छाला नहीं बनेगा और दूसरी बात वहाँ पे आपको जलन नहीं होगी, बहुत ज़्यादा ठंडाई देगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। आई होप कि हमारी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो लोग भी हमारे चैनल पे नहीं आते हैं। और हाँ, आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि दुनिया के कौन से कोने से हमारी वीडियो देख रहे हैं। चलिए मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखना।